हलो वीवर्स 66 BPSC का कटाफ बिलकुल अथेंटिक जैसा कि पूर में मैंने 65 और 64 के कटाफ बताई थे ठीक 66 के लिए मैं कटाफ का आपके सामने प्रेडिक्शन कर रहा हूं लेकिन चुकि ये सब्जेक्टिव होता है इसमें वस्तुनिष्टिता नहीं हो सकती है इसलिए ये गलत भी हो सकता है वास्तिक कटाफ तो लोग से आयोगी बताएगा बिहार प्रभी सर्विस कमिशन लेकिन चुकि पूर में मैंने प्रेडिक्शन दी है वो अथेंटिक रहें इसलिए चुकि हमारे वाटसप ग्रूप पे लोग जुड़े विये थे वो हमसे कह रह है शिस्टी टू में जो कटाफ रहा था वो 97 गया था अंडिजर्ट के लिए अगर हम बात करें शिस्टी थर्ड में अंडिजर्ट के लिए तो 96 शिस्टी फूर्ट में 97 और 65 में भी 97 था लेकिन इस बार यह कटाफ 95 रहने की संभावना है वेकैंसी जो हैं आपकी 691 हो गई है और नमबर आफ कॉलिफाइंग करने वाले मेंस के एक्जामनेशन के जो अबहरती है वो लगबख साड़े आठ हजार रहेंगे क्योंकि बारा एक पत्क के तुलना में बारा अबहरतीयों को कॉलिफाई आयोग कराता रहा है अगर हम फीमेल की कटेगरी की बात करें तो य का क्टाफ भी आगर हम पूरे पैटरन को देखे हम पुराना आपको क्टाफ नहीं बता रहें सिर्फ इस्टी फिफ का कटाफ को बताकर आपको बताना चाहरें किस परकार से एक पैटरन रहा है और अपकी यह कॉडिंग अपकी यह 90 रहेगा अगर स्टी के कटाफ की बात कर तो ये cut-off जो है लग भग 92-93 के बीच में रहना चाहिए और backward class की अगर हम बात करें तो backward का cut-off भी 95 के around ही रहेगा 94 भी हो सकता है बट वो 94 रहेगा सबसे बड़ा जो है dramatic change अगर आप देखेंगे तो EWS है और EWS का जो cut-off रहेगा वो भी जो है male के लिए 91 तक जाने की संभावना है और female का cut-off जो है 85 तक जाने की संभावना है ये मेरा total production है ये सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है तेकिन ये चुकी मेरा production है पूर में अगर आप मेरे वीडियो को देखें तो production सही गए है इसलिए मेरा अनुमाने की ये cut-off इतना ही जाना चाहिए thank you so much